मनिपूर में दो महिलाओं से योन हिंसा का मामला CBII को केस सौपे का ग्रीह मंतरा ले मनिपूर की दो महिलाओं से योन हिंसा का वीडियो बनाने वाला शक्स गिरफतार पुलिस ने मोबाइल भी किया जब सुप्रीम कोट में केंदर दाखिल करेगा हलफ नामा मनिपूर से बाहर वाइरल वीडियो की सुनवाई की अपील ग्यानवापी सर्वे पर फिलहाल रोक रहेगी तीन अगस्त को आएगा इलाबाद हाई कोट का फैसला सुप्रीम कोट से केंदर सरकार को राहत E.D. डाइरेक्टर S.K. मिश्रा का कारेकाल 15 सितंबर तक बढ़ा कारेकाल बढ़ने पर S.G. ने F.A.T.F. के भारत दौरे की दी दलील जज बी आर गवई ने पूछा क्या पूरा विभाग आयोग्य लोगों से भरा है राजस्तान के सीकर से P.A.M. मोदी का जबरदस्त अचैक कॉंग्रेस के लूट की दुकान सजाई देश की सबसे दिशाहिन पार्टी कॉंग्रेस P.A.M. मोदी बोले लूट की दुकान का ताजा प्रोड़क्ट लाल डायरी जब इनके पन्ने खुलेंगे तो अच्छे अच्छे निपट जाएंगे P.A.M. मोदी ने कहा नाम बदलने से कुछ नहीं छिपे गए पाप, इंडिया का जवाब में क्विट इंडिया का दिया नारा कॉंग्रेस की गारेंटी पर भी बरसे P.A.M. बीजेपी ने दिया मुफ्त राशन, मुफ्त कोरोना वैक्सीन और पांच लाग तक का इलाज अशोग गहलोत का पलटवार बीजेपी चुनाव हार रही है इसलिए लाल डायरी का शिगूफा छोड़ा P.A.M. के बयान पर बोले मंतरी परचाप प्रताप सिंग खाचरियवास संसद में बोलने के लिए P.A.M. के पास समय नहीं, राजस्थान में दे रहे हैं राजनेतिक भाषण मल्लीकार्जुन खरगे का निशाना कॉंग्रिस नेता जैराम रमेश का बीजेपी संसदों पर आरोप मल्लीकार्जुन खरगे को सदन में बोलने से रोका इंडिया अलाइंस के सांसद 39 और 30 जुलाई को मनिपुर जाएंगे हालात कलेंगे चाहिजा राहुल गांधी का पीए मोधी पर निशाना उनकी विचारधारा ने मनिपुर को जलाया संबित पात्रा की न्याय पालिका और एलेक्षिन कमिशन से मांग राहुल के बयान का ले संग्यान राहुल ने कहा था बीजेपी आरसस का संस्थाओं पर है कबजा मनिपुर पर कॉंग्रेस सिर्फ राजणीती कर रही है इस पर चर्चा नहीं चाहते संबित पात्रा कारुप चंसद में काले कपडों में पहुँचा विपक्ष मनिपुर मनिपुर की नारे बाजी जवाब में मोधी मोधी के नारे लगी विपक्ष के ब्लेक प्रोटेस्ट पर बोले पियूश गोयल इनका आज भी काला और भविश्य भी काला पूछा काले कपड़ों में क्या चिपाना चाहते हैं पियूश गोयल पर अंदीप सिंग सुर्चेवाला का पलटवार बीचेपी के दिन काले इसलिए विरोध का काला रंग कैसे दिखेगा मनिपुर कांड पर अखिलेश का बीजेपी से सवाल पूछा एकॉनमी नंबर वन होने पर महिलाओं का कैसा सम्मान होगा काला कपड़ा पी-म के एहंकार के खिलाफ कॉंग्रेस सांसत गोरगोगई बोले मनिपुर के लोगों के घाओं पर नमक छिड़क रहे हैं मोदी कानून मंत्री अरजुन मेगवाल बोले पी-म देश को 2047 तक विक्सित राष्ट बनाने में जुटे विपक्ष को नहीं आ रहा है पसंद पिछले आठ दिन से मनिपुर पर पी-म का ध्यान दिलाने में लगा है विपक्ष जवाब दे पी-म संचे राउत का बयान मनिपुर में शान्ती बाहली का काम किया जा रहा है विदेश मंत्राले के प्रवक्ता अरिंदम बाग्ची का बयान राज्यसभा में कल होगी इंडिया अलाइंस पार्टी के फ्लोर लीडर्स की बैठक आगे की रणनीती पर होगी चर्चा फुद को इंडिया कहने वाले इंडिया के हित नहीं सुन पा रहे हैं विपक्षी गटबंदन पर विदेश मंत्री एजजय शंकर का टे जम्मू कश्मीर में अभी चुनाव होंगे तो बीजेपी को दस सीटे भी नहीं मिलेंगी एंसी नेता उमर उब्दुल्ला का बयान रामगोपाली आदव का बयान कहा अविश्वास प्रस्ताव मन्जूर हो गया तो चर्चा हो प्रस्ताव का जवाब दे पिए मोधी संसद्य कार्यमंत्री जोशी का बयान अविश्वास प्रस्ताव पर विपक्ष में मत भेद कॉंग्रिस ने किसी विपक्षी दल से चर्चा नहीं की कॉंग्रिस सांसद नासिर हुसेन का आरोप मनिपूर पर जवाब से भाग रही है सरकार लेकिन सच को सामने लाकर रहेगा विपक्ष राज्यसवा में सिनोमेट्रोग्राफ संशोधन बिल पास अब पैरिसी करने पर तीन साल की होगी जेल की सजा चार अगस तक चलेगा महराष्ट विधान मंडल का मौनसून सत्र 29 जुलाई से एक अगस तक रहेगी छुट्टी अभी सीम पद खाली नहीं लेकिन अजित पवार जरूर बनेंगे सीम प्रफुल पठील का दावा पीम मोदी ने किसान संबान निधी की चौधवी किस्त जारी की कहा हमारी सरकार किसानों का दर्द समझने वाली सरकार पीम मोदी ने राजकोट में कहा आज पुरानी सरकार होती तो 300 रुपे लीटर दूद और 500 रुपे लीटर किलो दाल मिलती पी-म ने कहा हमने सस्ता इंटरनेट उपलब्द करवाया आज पुरानी सरकार होती तो मोबाइल का बिल छे हजार तका था खिलाडियों को स्टेपल वीजा देने का मामला गरमाया भारत ने चीन के सामने जताया कड़ा विरोध जंसद में दिल्ली अध्यादेश पर केंदर के पक्ष में वोट करेगी जगन मोहन रेड़ी की पार्टी सूत्रों के हवाले से खबर दिली हाई कोर्ट का रेस्तरा और होटल असोसियेशन पर एक्षन सर्विस चार्ज के निर्दोशों का पालन नहीं करने पर कारवाई गुजरात में सत्तर आईपियस बदले गए जी एस मलिक होंगे एहमदाबाद के नई पुलिस कमिश्टर रोहिनी कोर्ट ने कंजावला हिट एंड ड्रग केस में आरोप तै किये चारो आरोपियों पर चलेगा हत्या का मुकत्मा गैंग्स्टर एक्ट में सजायाफता अफजाल अंसारी जेल से रहा यूपी के गाजीपुर जेल में था बन कटिहार पुलिस फाइरिंग में मारे गए सोनू के परिजनों ने मांगा इंसाफ कहा पुलिस ने एंकाउंटर की तरह की हत्या कटिहार में प्रदशनकारियों पर पुलिस ने की थी फाइरिंग खुरशीद और सोनू नाम के शक्स की मौत एक खायल कटिहार फाइरिंग पर बोले स्पी जीतेंद्र कुमार पुलिस ने उगर भीर पर बचाओं में चलाई गोली बीजेपी नेता सुशील मोदी की मांग कटिहार फाइरिंग मायन लेकी होनी चाहिए जाँच पीडितों को मिले मुआफसा बिहार के मुजफरपुर में भारी बवाल चात्र की हत्या के बाद प्रदशन कर रहे लोगों पर लाटी चार्ज अपराधियों ने मारी थी गोली